गैस अगर आपने कोई important data डिलीट कर दिया है permanently अपने PC से अपने memory card से अपने pin drive से या कहीं से भी तो आप उसे वापस ला सकते हैं आपको परिशान होने की कोई जरूरत नहीं है वह कैसे लाएंगे मैं आपको बताने जा रहा हूं जैसा कि यहाँ पर मेरी pin drive लगी हुई है data नहीं है मेरा 7GB something कुछ data था जो की पूरी तरीके से delete हो चुका है और यह permanently delete हो गया है तो मैं आपको बताऊंगा कि इसे वापस कैसे रहना है इसके लिए वीडियो की नीचे description box में यह link है इस पर जाकर किए यह software download करेंगे अपने PC में इस software का नाम wondershare recover it है या फ्री में download कर सक install होने में अगर आप internet speed है तो यह जल्दी install हो जाएगा install होने के बाद यहां पर start now पे click करेंगे तो यह आपका देखिए यहां पर install successful हो चुका है software आप देखते हैं कि इसमें हम अपना data कैसे recover करेंगे तो यह open कर लिया है मैंने और यहां पर कौन-कौन सा data आप वापस ला सक formatted hard disk से भी आप data वापस ला सकते हैं या फिर partition problem में भी आप data recover कर सकते हैं या फिर memory card hard drive pen drive या removal devices से भी data वापस ला सकते हैं जो कि मैं अभी आपको करके रिखाऊंगा virus attack में जो data चला जाता है उसे अभी आप वापस ला सकते हैं यहां तक कि जब आपका system crash हो जाता है booting problem में कोई data चला जाता है तो उसे भी आप वापस ला सकते हैं आल राउंडर आप कोई भी data वापस ला सकते हैं चलिए हम आपनी pen drive का data वापस लाके आपको दिखाते हैं इसके लिए हम external device recovery पर click करेंगी और यहां पर next पर click कर देते हैं तो यह मेरी pen drive सो हो रही है और यहां पर हम start button पर click करके recovery को start कर देते हैं तो यह data recovery का process चल रहा है और इसमें कुछ time भी लगता है तो थोड़ा सापको wait करना पड़ेगा और इसके बाद हम देखते हैं हमारा data यहां पर scan complete हो गया है और मेरा seven point कुछ data वापस आ गया है जो मेरा permanently delete हो गया था तो यहां पर मेरे काफी सारे files है तो यह वापस आ गए है और मुझे कुछ photos वापस लेनी है जो कि मैंने गलती से delete करे थी तो यह है वो photos जिन्हें हमको recover करना है तो इन्हें recover करने के लिए हम इन्हें select all कर लेते हैं और recover button पे click कर देते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर आप केवल 100 MB data recover कर सकते हैं जाल के लिए मैं 100 MB data recover करता हूं इसके लिए मैं यहां पर click करता हूं और इसके बाद अपना destination folder select कर लीजे जहां पर आपको data save करना है यानि कि recover करना है तो मैं desktop पर recover folder में इसे recover कर लेता हूं और यह मेरा recover हो चुका है तो अब देखते हैं मेरा data आ गया है कि नहीं आया है तो यह desktop में इसे open करता हूं तो यह folder बन गया है और इसमें मेरे सारे photos आपको दिखाई पढ़ रहे हैं कि वापस आ गये है और यह वही quality है जो पहले थी तो यह बहुत अच्छा तरीका है data go वापस लाने का recover करने का I hope you like this video अगर आपको वीडियो पसंदा है तो like कीजिए दूस